व्रिश्चिक राशिवालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। हमारे इस यूट्यूब चैनल पर दोस्तों हो जाएं सावधान दुश्मन, बड़ा जाल बिच चुका है। आने वाली अगले तीन दिनों का समय आपके लिए बहुत ही सावधानिबार अवश्य में रहने वाले हैं। दोस्तों, हम यह वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपको सतर्क करने के लिए बना रहे हैं। क्योंकि यह दुश्मन पिछले कई सालों से आपकी जान के पीछे हाथ धोकर पड़ा है। क्योंकि दोस्तों, यह जानी दुश्मन है, यह आपकी जान ले लेगा। आपको कभी यह खुश नहीं देखना चाहता है। आज के इस वीडियो में हम सारी सच्चाई बता कर ही रहूंगा। मैं बागेश्वर धाम। फुल गारंटी के साथ किया था, यह वीडियो आप सभी की जीवन को बदल कर रख देगा। अगर एक भी बात गलत हो जाए, तो फिर कहना वीडियो शुरू करने से पहले, जितने भी मातारानी के सच्चे भक्त हैं, वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा, और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय मातादी तीन बार लिखिएगा, जय मां भद्रकाली तीन बार लिखिएगा, और दोस्तों, यकीन मानिये, आने वाले 24 घंटे के अंदर मातारानी आपको बड़ी खुशखबरी देंगे, और साथ ही साथ, अगर आप चैनल पर नए हैं, तो दोस्तों, चैनल को भी जरूरी है, सब्सक्राइब कीजिएगा, चलिए दोस्तों, आ कभी दुश्मनी करता है, तो कभी भूल जाता है, लेकिन ये आपकी पीट पीछे ऐसा ऐसा कार्य कर रहा है, जिसे आपके जान भी जा सकती है, जी हाँ दोस्तों, पहला कार्य है तांत्रिक क्रिया, दूसरा क्रिया है मरकंद क्रिया, और दोस्तों, आपकी आँखों के सामन ही ये सब कांड कर रहे हैं इसलिए हम आपसे भी को बताने जा रहे हैं दोस्तों सबसे पहले आप इन पर बहुत ज्यादा भरोसा जो करते हैं ये इन पर आप छोड़ दीजिए क्योंकि आपके ऊपर तांत्रिक क्रिया कर रहा है और आपको भनक भी नहीं है हम आपको बताएंगे कि वह कौन से संकेत हैं जो इस बात का सपष्ट फ्रमान देंगे कि आपके ऊपर काला जादू किया गया है साथ ही साथ हम आपको यह भी बताएंगे कि कौन है वह इनसान और क्यों उसने आपके ऊपर यह काला जादू किया है जी हाँ दोस्तों आप इन बातों को हलके में बिलकुल मत लेना क्योंकि आज के समय में इन सब प्रक्रियाओं को बड़ी आसानी से अंजाम दिया जाता है और कुछ लोगों ने तो इस काम को अपना व्यवसाय बना लिया है कि कुछ रुपए पैसे लेकर किसी की जिन्दगी पूरी तरह से बरबाद कर देना दोस्तों कुछ ऐसे प्रमाण भी देखने के लिए मिलते हैं ठीक इसी हंस्ते खेलते परिवार के मुखिया पर यानि घर के पैसा कमाने वाले सदस्य पर कोई मार्ग प्रक्रिया की गई और कुछ निश्चित समय की अवधी के अंदर-अंदर एक स्वस्थ इंसान भला चंगा इंसान बिस्तर पकड़ लेता है और कुछ ही समय में अभी प्रक्रिया के अंश मात्र भी संकेत दिखाई देते हैं तो आपको सतर्क हो जाना चाहिए और यदि शुरुवाती संकेतों पर ही आप सतर्क हो जाते हैं और कुछ नश उकचार कर लेते हैं तांत्रिक क्रियाओं से आपको मुक्ति प्राप्त हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, लेकिन यदि इनका प्रभाव जीवन में किसी इंसान के उपर अत्यधिक बढ़ जाता है। फिर बात काबू से बाहर हो जाती है और फिर ऐसे में आप दर-दर की ठोकरें खाते हैं। कभी इस तांत्रिक कभी उस पूजा के पास जाते हैं, लेकिन आपकी शंका का समाधान हो पाना लगभग नामुम्किन होता है कि दोस्त तांत्रिक क्रिया का एक विशेश नियम है कि जिस व्यक्ति ने तांत्रिक क्रिया की है, यदि वही व्यक्ति उस तांत्रिक क्रिया की लेकिन यदि आप शुरुाती लक्षणों को पहचान कर कोई उपचार करते हैं, तांत्रिक क्रिया वापस लोटाई जा सकती है, तू आज के इस वीडियो में हम आपको इसी विशय पर बहुत गहराई से ध्यान देने जा रहे हैं, सबसे पहले हम आपको बताएंगे दस संकेत जो आपको इस बात की पहचान करा देंगे, क्या आपके उपर किसी प्रकार की तांत्रिक क्रिया हुई है, कोई बंधन हुआ है, या नहीं हुआ है। फिर इसके बाद हम आपको मारन प्रक्रिया के कुछ विशेश संकेतों के बारे में भी बताएंगे क्योंकि यह बहुत आवश्यक है अपने अपने जीवनकाल में ऐसे व्यक्तियों को भी देखा है जो पूर्ण रूप से स्वस्थ थे उनके अंदर कोई भी नशा कोई भी प् प्रक्रिया के भी शुरुवाती संकेतों को यदि समझ लिया जाए और उपचार किया जाए तुझे प्रक्रिया भी वापस की जा सकती है तो ऐसे में आपको इन सब बातों का ध्यान होना बहुत आवश्यक है हम यह नहीं कह रही थी निश्चित तोर पर आपके उपर ले कि लेकिन यदि इसकी शुरुवाती संकेत आपको अपने जीवन काल में अपने घर परिवार में या किसी भी परिवार के सदस्यों पर दिखाई देते हैं तो आपको सतर्क होकर कुछ उपचार कर लेना चाहिए इसमें कोई बुराई नहीं है दोस्त आप ऐसा करेंगे तो क्योंकि इस वीडियो में हम ना केवल संकेतों की बात करें बलकि आपको बहुत ही शक्तिशाली उपाए के बारे में भी बताएंगे और भविश्य में कोई ऐसी प्रक्रिया आपके उपर या आपके घर परिवार के उपर ना कर सके इस बात के लिए एक रख्षा कवज भी तैयार करेंगे जो आपके घर की रक्षा करेगा, साथ ही साथ आपकी भी रक्षा करेगा, जब आप घर से बाहर निकलेंगे तो आपकी भी रक्षा होनी बहुत आवश्यक है, दोस्तों आपको विश्वास नहीं होगा, लेकिन कई प्रकार से तांत्रिक क्रियाएं की जाती है खाने पीने की वस्तूओं से लेकर आपके बाल, आपके शरीर के वस्त्र प्रसाद के रूप में दी गई मिठाई या फिर केवल आपकी छोटी सी फोटो दोस्त तो आप बच नहीं सकते यदि आपके उपर किसी ने मार प्रक्रिया या किसी प्रकार की तांत्रिक प्रिया करने का मन बना लिया था आपके पास निश्चित तोर पर आएगी आप बच नहीं सकते हैं लेकिन यदि आपने अपना सुरक्षा कवच मजबूत कर रखा है तो वह आपके पास आकर भी आपका कुछ बिगाड नहीं पाएगी वापस चली जाएगी और जिसने यह क्रिया आपके ऊपर की है उसी नुकसान पहुचाएगी जी हाँ, दोस्तों को दोबारा कभी आपके ऊपर इस प्रकार की क्रिया करने का सोचेगा भी नहीं तो इस वीडियो में इन सब विशेयों पर गहराई से चर्चा की जा रही है वीडियो को आपको पूरा देखना है और भविश्य के लिए भी आपके ऊपर यदि किसी प्रकार का संकेत दिखाई देता है तो सतर्क हो जाना है और वीडियो में बताई गई बातों को अपने जीवन काल में आजमा लेना है चाहे आप के उपर किसी प्रकार की क्रिया हो या ना हो आप इन उपायों को अवश्य अपना लें इस से आप भविश्य के लिए सुरक्षित हो जाएंगे इस प्रकार की वीडियोज बनाए जाते हैं इसमें हम और हमारी पूरी टीम की बहुत मेहनत लगती है बस हम आप से इतना चाहते हैं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल से जुड़ जाए बस यह चीज हम आप से हाथ जोड़कर विनती करते हैं और हमारे द्वारा बनाए वीडियो को पूरा देखें और वीडियो में बताई गई बातों को समझ कर अपने जीवन में इन्हें प्रयोग करें आपका जीवन सुन्दर बनेगा इसी से हमारा मनुबल बढ़ेगा और हमारा पुन्य का घड़ा भी भर जाएगा ये दोस्तों तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं लेकिन इससे पहले आप से एक निवेदन है कि कॉमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जय मांभद्रकाली लिखना बिल्कुल भी न भूले माता का सीधा प्रेम और आशिरवाद आपको प्राप्त होगा इसी के साथ शादी चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबाना बिल्कुल भी न भूले दोस्तों हम आपके जीवन उप्योगी बाते घ्यानवर्धक वीडियो रोज लाते रहते हैं आपका घ्यान बढ़ाते रहते हैं बदले में अब हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं और हमारे चैनल परिवार को बढ़ा कर सकते हैं हमें बहुत अच्छा लगेगा दोस्तों तो चलिए बात करते हैं और आपको बताते हैं कि यह माल प्रक्रिया या फिर तांत्रिक क्रिया क्या है और क्यों किसी के उपर की जाती है तो दोस्तों मान कर चलती है कि आप एक ऐसे इनसान है जो समाज में किसी से ज्यादा मतलब नहीं रखते हैं अपने काम से काम रखते हैं और मेहनत और मेहनत करने के बाद जो आपको छोटी मोटी सफलता मिलती है आप बस उस सफलता का आनंद लेते हैं और अपने जीवन में सुखी है लेकिन आप क्या पास कोई एक ऐसा इनसान है जिसको आपकी कोई भी हरकत अच्छी नहीं लगती है आपके जीवन जीने का तरीके से भी उसे जलन होती है और जब आपको छोटी से छोटी सफलता प्राप्त होती है तो उस इनसान के सीने पर साँप लोटना है तो अब ऐसे में वही इनसान खुद को आगे नहीं बढ़ सकता लेकिन आपको पीछे खीचने की पूरी कोशिश करेगा और आप ये मत समझना कि हम जो आपसे कह रही हैं ये कोई हवा हवाई बाते हैं हर इंसान के जीवन में कुछ लोग ऐसे अवश्य होते हैं जो उसे हमेशा पीछे खीचने की कोशिश करते हैं उसके आसपास होते हुए भी उसका कभी भला नहीं चाहती है उसका बुरे से पूरा करना चाहते है ये दोस्तों आपको यकीन नहीं होगा लेकिन आपकी किसी भी बात से लोगों को जलन हो सकती है आप किसी से कम बोलते हैं इस बात से भी जलन हो सकती है आपको सम्मान देता है इस बात से भी आप अच्छे कपड़े पहनते हैं आप किस तौर तरीके बहुत अच्छे हैं इन सब बातों से ही लोगों को जलन हो सकती है जरूरी नहीं कि कोई आप बहुत बड़ी सफलता हासिल कर लें तभी लोग आप से चलन खाएं पता नहीं किस छोटी से छोटी बात से भी किसी को जलन हो और वह किसी प्रकार की प्रक्रिया आपके उपर करवा दें ये दोस्तों आप यकीन मानिये इस प्रकार की प्रक्रिया करवाना कोई बड़ी बात नहीं है बहुत छोटी सी रकम लेकर ही आजकल के तांतरिक इन क्रियाओं को किसी के उपर कर देते हैं कि उनका व्यापार है तो आपको ऐसे में बहुत होशियार रहना है अब आपको समझ में आ गया कि कोई आपके उपर तांतरिक क्रिया क्यों करवा रहा है या क्यों करवाएगा तो वैसे मैं आपको जानना आवश्यक है कि तांत्रिक प्रिया के संकेत क्या है तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं वो ऐसी बड़ी संगीत जिन से आपको यह पता लग जाएगा कि आपके उपर किसी प्रकार की तांत्रिक प्रिया हुई है या नहीं हुई है ना केवल आपके उपर बल्कि आपके घर परिवार के किसी भी सदस्य के रूप आप इन नियमों को लगा कर जान सकते हैं कि किस प्रकार की तांत्रिक लिया आपके उपर या उसके उपर की गई है तो सबसे पहला संकेत आप समझे कि कोई भी इनसान जिसका एक विशेश व्यक्तित्व है विशेश अभाव है लेकिन जैसे ही उसके कोई तांत्रिक क्रिया की जाती है तो उसके आसपास की उर्जा में अच्छानक बड़ा बड़ाव आ जाता है और इस बड़े बड़ाव की वजह से उस इनसान का स्वभाव पून रूप से बदल जाता है ये दोस्तों जहां पहले वह इंसान धीरे धीरे बातें करता था अब जल्दी जल्दी बातें कर सकता है जहां पहली बार धीरे धीरे चलता था अब वह जल्दी जल्दी जा सकता है जहां पहले खाने में उसे कोई चीज अच्छी नहीं लगती अब उसे कोई चीज अच्छी लग सकती है और हो सकता है कि वह इंसान पहले बहुत अच्छी आदत है रखता था यानि की योग प्राणायाम कसर्त वगेरा करता था और नशे से और व्यसनों से दूर रहता था उल्टा हो जाए और हो सकता है कि वह किसी प्रकार के नशे में लिप्त हो जाए जुआ शराब आदी में लिप्त हो जाए मांसाहार का सेवन शुरू कर दी और इससे भी बुरी आदतें उसके अंदर अचानक उत्पन न हो सकती है यह नकारात्मक उर्जा का तांत्रिक विद्या का प्रभाव होता है तो उसका पहला बड़ा संकेत की आदतों में अचानक बदलाव हुआ को नोटिस करना है यह दोस्तों दूसरा संकेत समझिए कि जब अचानक किसी के उपर तृतिया की जाती है तो उठ जाओ मैं जो बड़ा बदलाव आता है उस इनसान का शरीर इस उर्जा में आए बड़े बदलाव को सह नहीं पाता और इससे परिणाम ये होता है कि उस इनसान के शरीर में किसी न किसी प्रकार की बीमारी घर कर जाती है जैसे उसके शरीर में दर्द रहेगा, हलका बुखार रहेगा, कमर में दर्द रहेगा, सिर में दर्द रहेगा, भूक नहीं लगेगी और भी बड़ी बीमारियां आ सकती है माइग्रेन बगैरा हो सकता है पेट में लीवर में इन्फेक्शन किड्नी में इन्फेक्शन मतलब कि किसी प्रकार की बीमारी उसके शरीर में घर कर जाएगी अब इसमें आश्चर्य की बात यह रहेगी कि वह इनसान तो कहेगा कि मुझे बीमारी है लेकिन जब उसका इलाज किया जाएगा तो उसे इलाज का उस इनसान के ऊपर कोई असर नहीं होगा साथ ही साथ कोई भी डॉक्टर किसी भी प्रकार का चेक-प करेगा तो कोई भी बीमारी उस चैक-प में नहीं निकलेगी लेकिन बाहर लगातार बीमार रहेगा दोस्तों कभी कभी ऐसा भी हो जाएगा इलाज कराया जाएगा तो कुछ दिनों तक तो लाब रहेगा लेकिन कुछ दिनों बाद फिर से वही स्थिती बन जाएगी उसकी बीमारी लगातार उसका पीछा करती रहेगी छोड़ेगी नहीं जी हाँ दोस्तों और ऐसा केवल इसलिए होगा कि तांत्रिक क्रिया की वजह से जो भयंकर नकारात्मक उर्जा उस इनसान क्यों पर आई है इसे इनसान के शरीर में सहन करने की शक्ती ना होने के कारण बदलाव आ गए है जिस वजह से बीमारी उसके शरीर में सहन करने की शक्ती ना होने के कारण बदलाव आ गए है जिस वजह से बीमारी उसके शरीर में महसूस हो रही है असल में बीमारी है नहीं दिखा दो उसको तीसरा संकेत आपको ध्यान देना है कि दो प्रकार से घटित हो सकता है या तो इनसान बहुत गुसेल हो जाएगा बहुत ज्यादा बातें करने वाला हो जाएगा बात बात पर बहस करने वालों हो जाएगा और जगड़ा कर पर तुरंत उतारू हो जाएगा या फिर ठीक है इसका उल्टा भी हो सकता है कि इनसान बिल्कुल गुमसुम हो जाएगा चुपचाप रहने लगेगा एकांथ प्रिय हो जाएगा बंद अंधेरे कमरे में रहना बहुत अधिक पसंद करेगा जब भी कोई उसे कुछ पूछने की कोशिश करेगा बात करने की कोशिश करेगा तो वही इनसान हमेशा नकारात्मक जवाब भी देगा और उदास और परिशान सा दिखाई देगा तो यह भी संकेत जो है यह उस इनसान की मानसिक्ता पर निर्भर करते हैं उसकी आध्यात्मिक और आत्मिक शक्ति पर निर्भर करते हैं कि नकारात्मक उर्जा का तंत्र प्रिया का उसके उपर कैसा प्रभाव है और वह कैसा बरताव कर रहा है, तो इसे आपको ध्यान से समझना है कि हम दोस्तों अगला संकेत यह रहेगा। क्यों उस इंसान की धड़कन है और सांसे अचानक तेज हो जाएंगे। जी हाँ, दोस्तों वह सामानने तौर पर अपने कार्य कर रहा होगा, लेकिन तभी अचानक उसकी धड़कन तेज हो जाएगी, उसकी सांसे तेज हो जाएंगे और उसकी सांसों में से एक अजीब सी आवाज भी आने लगी। यदि अचानक ऐसा होता है और अचानक ही ठीक भी हो जाता है, तब भी यह किसी प्रकार की मार्ग प्रक्रिया का संकेत है, तांत्रिक क्रिया का संकेत है, इसे हलके में नहीं लेना है। दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है कि उस इनसान के शरीर में जो आत्मिक उर्जा है, जब उस आदमी को उर्जा को दबाया जाता है, तांत्रिक क्रिया के द्वारा ताकि किसी नकारात्मक उर्जा को उसके शरीर में प्रवेश कराया जा सके, तब उस इनसान का शरीर प्रतिक् धड़कन तेज हो जाती है लेकिन बाद में सब सामानने हो जाता है। याद रखना है कि जब भी कोई तांत्रिक क्रिया की जाती है तो उसका प्रभाव एक जैसा नहीं रहता। कभी कम कभी ज्यादा और कभी आशा कभी जाता रहता है। जी हाँ दोस्तों अब अगला संकेत आपको ध्यान से समझना है कि ऐसे इनसान को किसी एक विशेश स्थान पर ही अच्छी नींद आएगी। यदि वह किसी दूसरे स्थान पर जाकर सोने की कोशिश करेगा तो उसे या तो नींद ही नहीं आएगी और यदि नींद आएगी भ भयानक डरावनी सपने 25 कर जाक जाएगा। चिलाएगा और कुछ समय बाद दोस्तों उसका वह स्थान जहां पर उसे अच्छी नींद आती थी वहाँ पर भी उसे नींद आनी बंद हो जाएगी और यदि नींद आएगी भी तो डरावने सपने आएगे। भाई अपनी प्रकार में नहीं है वह दिखाई देते हैं और वह किसी बात को आपसे कहने की कोशिश कर रहे हैं आप चाहे उस बात को समझ पा रही है या नहीं समझ पा रहे हैं यह एक अलग बात है लेकिन भी आपसे कुछ बताने की कोशिश कर रहे हैं तो आप समझ ये कि आपके मित्र पूर्वज आपसे बहुत पसंद है अभी आपको संकेत दे रहे हैं कि आपके ऊपर किसी प्रकार की तांत्रिक क्रिया या आपके घर में किसी प्रकार की तांत्रिक क्रिया की गई है और सपने के माध्यम से भी आपको सतर्क करने की कोशिश कर रहे हैं या फिर सपने में काला स आप दिखाई देगा इसका भी यह संकेत है कि आपके ऊपर तांत्रिक क्रिया की गई है जी हाँ दोस्तों आपकी आँखों के नीचे काले निशान और गड़े पड़ जाएंगे तो ऐसा इसलिए होगा कि आपका शरीर उस भयंकर नकारात्म कूर्जा से लड़ने की कोशिश क कर रहा है जिसकी वजह से आपको आंत्रिक बेचैनी हमेशा बनी रहती है शरीर आराम नकर पाने की वजह से धीरे धीरे कमजोर होता जा रहा है और कमजोरी का पहला संकेत आँखों पर ही दिखाई देता है तो आँखों के आसपास काले गेरे बनने लगेंगे यहरे होते च देखकर अक्सर होंगे लेकिन आपके नजदीक नहीं आएंगे दूर से ही आपके उपर भूलेंगे यदि ऐसा है तो सतर्क हो जाईए आपके उपर कोई एंड तांत्रिक क्रिया की गई है और जानवर उस तांत्रिक क्रिया को महसूस कर लेते हैं खास तोर से कुट्टे नकार दोस्तों आपके नजदीक भी नहीं आ सकते हैं क्योंकि उन्हें उस नकारात्मक उर्जा से डर लग रहा है। बहुत भयानक है लेकिन दूर से ही बैठेंगे। जी हां दोस्तों तो ये तो थी तांत्रिक क्रियाओं के संकेत आप मारन प्रक्रिया जिया। दोस्तों ये बहुत जरूरी है कि की तांत्रिक क्रिया से तो आप फिर भी जीवित रहेंगे। कम से कम चाहे आप अच्छा जी। लेकिन आप जीवित रहेंगे लेकिन यदि मार्ग प्रक्रिया कर दी गई तो फिर जिन्दा रहने का कोई भी कॉलम नहीं है। जिन्दा रहने का कोई भी मौका नहीं मिलेगा। मृत्यू निश्चित है तो इसे जानना बहुत जरूरी है। तो तो बाद में हम इसका तोड भी आपको बताएंगे। ये शुरुआती संकेत रहेंगे। दोस्तों, क्योंकि जब संकेतों की प्रबलता बढ़ जाती है तो मतलब नकारात्मक शक्ति के गिरफ्त में रोटी बोर के है। फिर आपको कोई नहीं बचा सकता। फिर आपको केवल वही तांत्रिक बचा सकता है जिसने ये तांत्रिक लिया। आपके उपर की है या फिर कोई उससे भी ज्यादा बढ़ा। शक्तिशाली तांत्रिक होगा, इसकी काट कर सकता है। ये दोस्तों हमारे प्रक्रिया का एक उदाहरन आप समझिये जो हमने अपने जीवन काल में देखा। कुछ ही साल पुरानी बात है, एक हमारे जानने वाले हैं। उनके पिताजी बहुत अच्छे सज्जन इंसान सरकारी टीचर, बहुत अच्छी सैलरी और बहुत ही अच्छा जीवन। उनका गुजर रहा था। पता नहीं किसी ने उनके उपर किसी प्रकार की तांत्रिक क्रिया की मारवाड प्रक्रिया थी। दोस्तों, तू अच्छी खासी स्वस्थ इंसान को अचानक कुछ ऐसा हुआ कि वे तुरंट बुरी तरह से बीमार, उनके शरीर में पूरी तरह से बुखार और बुखार किस हद तक उनके उपर हावी हो गया कि खाना पीना हो गया और दो ही चाड़ दिनों में उन्हें बि खड़े हो गए और किसी ने उन्हें किसी अच्छे बढ़े तांत्रिक का पता बताया तो भी उस तांत्रिक के पास गए उस तांत्रिक ने उस तांत्रिक क्रिया का काड़ तो कर दिया लेकिन बाद में उसने जो बताया वह रोंग्टे खड़े कर देने वाला था यह दोस्तों असल में हकीकत यह थी कि उन्हें किसी ने मिठाई में एक धागा लपेट कर यानि कि उस मिठाई में छुपा कर एक धागा खिला दिया था और वह धागा तांत्रिक्रिया के द्वारा अभिमंत्रित था और नकारात्मक उर्जा का यानि मरण प्रक्रिया का प्रमान था उस धागे में 21 गाने लगी हुई थी दोस्तों बड़ी चीज काठ है 21 दिनों के लिए थी जैसे ही 21 दिन समाप्त होते हैं उस इंसान की मृत्यू हो जाती है यहां दोस्तों अब आप समझे कि कितना भयानक हो सकता है यह मार्ग प्रक्रिया का तंत्र ऐसे में जिस इंसान की किस्मत अच्छी होती है तूने कोई बड़ा गुरू मिल जाता है बड़ा तंत्रिक मिल जाता जो काठ कर पाता है और कुछ विचार है तो भाग्यशाली ऐसे होते हैं जिन्हें तो पता ही नहीं चल पाता कि उनके उपर किसी प्रकार की मांग प्रक्रिया की गई है और ऐसी अंजान अवस्था में ही मृत्यू को प्राप्थ हो जाते हैं जी हाँ दोस्तों तो अब ऐसे में आपको यह बात पता चली गई कि जब भी किसी इनसान के उपर मार प्रक्रिया कर दी जाती है तो उसकी एक समय अवधी भी तै की जाती है लेकिन दोस्त यह कोई ऐसी वैसी प्रक्रिया नहीं है 21 दिन का 31 दिन का या फिर केवल और केवल 7 दिनों का बीमा किया जा सकता है जी हाँ दोस्तों अब आपको बताएं कि हमारे प्रक्रिया काम कैसे करती है कई तांत्रिक ऐसे होते हैं जो कई नकारात्मक शक्तियों को सिध्ध कर लेते हैं जी हाँ दोस्तों जैसे भूत पिशाच निशाचर जिन बगैर आएगा और जब भी तांत्रिक शक्ति को सिध्ध कर लेते हैं तो वे उनके काबू में रहती है और इन नकारात्मक शक्तियों या इने नीचे शक्तियां भी कह सकते हैं। इन शक्तियों का प्रभाव इतना अधिक होता है कि यह किसी की भी जान किसी भी समय ले सकती है। यदि इन्हें मंत्रों के द्वारा किसी के उपर साथ दिया जाए ताकि हाँ दोस्तों अपने मंद से यह किसी की जान नहीं लेंगे लेकिन यदि किसी ने मंत्रों के द्वारा इन्हें किसी के उपर साथ दिया है तो वह किसी की भी जान ले सकती है जी हाँ दोस्तों तो जब किसी के ऊपर साथ ही आ जाए ताकि हा दोस्तों अपने मन से यह किसी की जान नहीं लेंगे लेकिन यदि किसी ने मंत्रों के द्वारा इन्हें किसी के ऊपर साथ दिया है तो वह किसी की भी जान ले सकती है जी हाँ, दोस्तों तुझे किसी के उपर मारन किया जाता है तो उस इनसान का नाम गोत्र राशिपता और बहुत सारी जानकारी लेकर यह प्रक्रिया पूरी की जाती है और यह भयंकर नकारात्मक उर्जा या यूं कहें कि भूत प्रेत निशाचर आदी को उस इनसान के उपर छोड़ दिया जाता है फिर उस इनसान को कोई बचा नहीं सकता है यह महाशक्तियां नकारात्मक नहीं, शक्तियां उस इंसान को अपने साथ लेकर ही जाती है दोस्तों और जब यह नकारात्मक शक्तियां किसी इंसान की जान लेती है तो वह किसी ना किसी बहाने से ही लेती है सीधे तोर पर किसी को मार पाना इनके बस में नहीं होता तो यह शक्तियां किसी इंसान के ऊपर किसी प्रकार की भयानक बीमारी को छोड़ देती है या फिर कोई भयानक एक्सीडेंट वगएरह करा देती है या फिर किसी ऐसे विवाद में उलज़ा देती है कि जहां उसकी मृत्यू होना निश्चित होता है जिसमें किसी इनसान को भैंकर बीमारी दे देना आम बात है आम तोर पर यही देखा जाता है तो अब किसी इनसान के उपर मार्क प्रक्रिया की गई है इसे जानने का क्या तरीका है इस बात को जाने का सबसे आसान और सबसे सरल तरीका यह है कि उस इनसान की आदतों को समझा जाए यदि किसी इनसान की आँखों में अचानक बहुत बड़ा फेर बदल आ जाए और भी आदतें पूर्ण रूप से नकारात्मक हो जाए तो यह इस बात का संकेत है कि मारण प्रक्रिया हो सकती है और यह फेर बदल आदतों में जो होगा वह कोई सामान में फेर बदल नहीं होगा यानि शुद्ध शाकाहारी इनसान मांस खा सकता है और बहुत अधिक मात्रा में खा सकता है जिसने कभी शराब नहीं पी वह शराप पी सकता है और बहुत अधिक मातरा में भी सकता है जुआ खेल सकता है या फिर और भी बुरी और नीच हरकतों में लिप्त हो सकता है इस से भी बड़ी बात ये है कि अचानक उसके शरीर में किसी बड़ी और भयंकर बीमारी के संकेत दिखाई देने लगेंगे ये दोस्तों उस इनसान का शरीर और चेहरा काला पढ़ने लगेगा और उसकी आवाज दब नहीं लगेगी जहां दोस्तों वह कुछ भी बोलने की कोशिश करेगा तो ऐसा लगेगा जैसे कोई उसका गला दबा रहा है उसकी आवाज ठीक तरह से बाहर नहीं निकले और इसी वज़े से वह इनसान लोगों से कम बात करने लगेगा जी हां दोस्तों अब मारवाड प्रक्रिया इतनी तीवर होती है कि इसके संकेत बहुत जल्दी जल्दी ओवर कर बाहर आने लगते हैं तो यह संकेत दिखाई तो बहुत तेजी से देती है लेकिन इनसान को सोचने समझने का मौका बहुत कम ही मिल पाता है तो अब आपको ऐसे में सतरक रहना है और कोई स्वस्थ इनसान जो पून रूप से स्वस्थ है कोई बीमारी नहीं है अचानक भयंकर बीमारी से ग्रसित हो जाता है और नौबत यहां तक आ जाती है कि वह बिस्तर पकड़ लेता है और डौक्टर भी उसकी बीमारी को समझ नहीं पा रहे है और उसका शरीर लगातार कमजोर होता चला जा रहा है काला चला जा रहा है खाना पीना सब छोड़ चुका है तो आप समझ जाईए कि हमारे वोर्ड प्रक्रिया हो सकती है और मारन प्रक्रिया को एक तरह से पता लगा सकते हैं कि वह इनसान जिसके उपर आपको शक है कि मारवाड प्रक्रिया की गई है उस इनसान के बिस्तर के नीचे आप एक काँच के गिलास में जल भर कर उसमें नमक मिलाकर उस इनसान के बिस्तर के नीचे रात भर के लिए डीजे दूसरे दिन भर चल थोड़ा सा काला दिखाई देगा और बहुत अधिक गंदा और मटमेला हो जाएगा ऐसा इसलिए होगा कि नमक के अंदर और जल के अंदर नकारात्मक शक्तियों को सूखने की बहुत अधिक शमता होती है तो उस इनसान के उपर जो नकारात्मक शक्ति हावी है उसका प्रभाव जल पर होगा नमक पर होगा और वह काला पड़ जाएगा और पानी भी एकदम गंदा और मटमेला हो जाएगा और जब स्थिती बहुत बड़ी होगी तो उस पानी में से बद्बू भी आ सकती है यदि ऐसा है आप समझ जाईए सतर्क हो जाईए मारन प्रक्रिया हो चुकी है इसका कोई बड़ा इलाज करवाईए वरना इनसान बच पाना नामुमकिन है जी हाँ दोस्तों यदि मारन प्रक्रिया की गई है तो उसका निवारन तो कोई बड़ा तांत्रिक ही कर सकता है वह छोटे मोटे उपाईव से नहीं किया जा सकता है और उसमें भी यदि इनसान की किसमत अच्छी रही तो क्यों की कौन सी मारवार प्रक्रिया की गई है इसको पता लगाने में इतना समय गुजर जाएगा कि उसकी खाट ढूंढना और उसे करना बहुत मुश्किल हो जाएगा उसका समय ही नहीं मिलेगा बात करती है कि किसी प्रकार की तांत्रिक क्रिया की गई है जो आपके उपर बंधन लगाएगी और आपकी उन्नती तरक्की को रोकेगी आपके घर में विनाश लेकर आई कि इस नकारात्मक शक्ती से आपको छुटकारा कैसे दिलाया जाए यह बहुत आवश्यक है तो आपको इसके लिए करना यह होगा कि छोटे छोटे कई कार्य अपने जीवन में जोडने होंगे और कुछ समय तक इन कारियों को करते रहना होगा सबसे पहला कार्य आपको यह करना है कि अपने घर के चारों कोनों में काले कपड़े में लपेट कर थोड़ा सा सेंधा नमक और फिटकरी रखें जी हाँ दोस्तों नमक की पोटलिया को चारों को रखना है और इन्हें हवा में लटकाना है या दोस्तों कोई देखना पाए अभी आपको टांगने है। जी हाँ दोस्तों, रुद्राक्ष की माला है। आपको xuद्ध करके अभीमंतृत कर लेनी है। शुद्ध करने के लिए नए आपको गाय के दूध में और उसके बाद गंगा जल्द से धोने के बाद साधारन जल्द से धोने के बाद शुद्ध हो जाती है। और याद रखना है कि आपको रुद्राक्ष की माला है। गोमुख में ही रखनी है, खुली में नहीं रखें। जी हाँ, दोस्तों कोई भी माल आपको लेने नहीं रख सकते। यदी वह अभिमंत्रित हो चुकी है, तो तो आपको यह कार्य करना है। इससे आपके घर में एक रक्षा कवच तैयार हो जाएगा. घर के दरवाजे पर रोज शाम के समय गाए के घी का एक धीपक जलाना है. धीपक पीतल का हो सकता है या मिट्टी का हो सकता है? अन्य का धीपक नहीं जलाना है? जी हाँ. दोस्तों के साथ ही साथ अपने घर में चारों तरफ गंगा जलका और गोमुत्र का छिड़काव करना है और घर के बीचों बीच यानि भ्रह्मस्थान में आपको लोबान और भीमसेनी कपूर चलाना है शाम के समय यह प्रक्रिया आपको करनी है इतना आपको करने से आपके घर में एक रक्षा कवच तयार हो जाएगा और हाँ दोस्तों एक छोटी सी बात और कि जब आपके घर में पहुंचा लग रहा हो तो उस पहुंचा वाले पानी में थोड़ा सा सेंदा नमक अवश्य घर के सभी सदस्य इस पानी से स्नान कर रहे है उस पानी में भी थोड़ा सा सेंदा नमक अवश्य मिल पाए ऐसा करने से आपके घर में एक रक्षा कवच तयार हो जाएगा कोई भी नकारात्मक हूँ आपके घर में प्रवेश नहीं कर पाएगी और यदि प्रवेश कर चुकी है तो वह धीरे धीरे बाहर निकल जाएगी जी हाँ दोस्तों अब ऐसी मैं आपको अपने उपर रक्षा कवच बनाने के लिए क्या करना है तो आपको ध्यान से सुनना है आपकी प्रक्रिया क्या रहेगी क्योंकि आप घर से बाहर निकलेंगे तो आपका रक्षा कवच हट जाएगा हर का रक्षा कवच केवल घर तक ही सीमित है तो आपको अपने उपर भी रक्षा कवच बनाना है, तो सामान्य तोर पर, तो आप लोग का जोड़ा अपनी जेब में रखकर निकल सकते हैं, इससे भी आपकी सुरक्षा होगी, लेकिन यदि कोई बड़ी प्रक्रिया आपके उपर कर रहा है, तो उसके लिए आपको से समझना है, कि उस नीम्बू को आपको चार बराबर कलियों में काट लेना, और हर एक कटे हुए भाग में एक लोग गाड़ देनी है, और उसके बाद उस नीम्बू को अच्छी तरह से धूप में सुखा लेना है, जवानी मुह सूख जाए, तो उस नीम्बू की एक पोटी सी पोटली बना कर अपने पास रख लेंगे, आपका रक्षा कवच होगा, इसे आप अपने पास हर वक्त रखेंगे, इससे आपके उपर किसी भी प्रकार की नकारात्मक उड़ जा होगी, वह हट जाएगी जैसे ही उसे अपने पास रखेंगे, दिनों के अंदर आपको छोटे-छोटे पूजा साधना आए हैं जो आपको अवश्य करनी चाहिए, जैसे कि हनुमान जी का चालीसा पाठ और हनुमान रक्षा कवच आपको अवश्य करना चाहिए, महिलाओं को बजरंग बान का पाठ नहीं करना है, लेकिन महिलाएं हनुमान चालीसा का पा जब भी आपको दिन के समय ये जीवन में कभी भी ऐसा लगे कि आप ऐसे फर्स्ट चुकी है, कोई रास्ता आपको समझ में ना आए, घबराहट, परेशानी का एहसास हो, तो आपके लिए एक मंत्र है जो बहुत ही शक्तिशाली है, मा भद्रकाली का मंत्र है, इस मंत्र को चा अच्चे भाव के साथ बोलने से ही आपकी पीड़ा समाप्त हो जाएंगे, यह बताएं हट नहीं लगेंगे, मंत्र आपकी मोबाइल की स्क्रीन पर भी दिखाई देगा, मंत्र कुछ इस प्रकार से है, ओम क्रीम दोस्तों, ध्यान से सुने ओम क्रीम, और यदि महिला है, त इस मंत्र में बहुत प्रचंड शक्ती समाहित है, जब आप इस मंत्र को ग्यारा बार उच्चारण करेंगे, उतनी से ही आपके उपर नकारात्मक उर्जा का प्रभाव कम होने लगेगा, जी हाँ, दोस्तों को, यह तो थे उपाय और संकेत, आप इस वीडियो में बताई ग रहेंगे कि आपके उपर चाय संचित हो या ना हो, आप इन उपायों को फिर भी कर ले, कोई इसमें बुराई नहीं है, छोटी मोटी भी नकारात्मक शक्तियां होगी, तो बहुत दूर हो जाएगा, दोस्तों, बस आपको इन उपायों को सच्चे भाव के साथ करना है, पूरी कोशिश करेंगे, इसी के साथ आज के इस वीडियो को विराम देते हैं, कमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जय मां भद्रकाली रक्षा करो, अवश्य लिखना मां भद्रकाली आपकी रक्षा करें, आपको सीधा आशीरवाद देंगे, आपका जीवन सुन्दर और सफल बनेगा, मिलते हैं अगले घ्यानवर्धक वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय माता करेंगे,